हर्याना की हर अपडेट के लिए बेल आइकन दबाएं और सब्सक्राइब करें एस टीवी हर्याना निजूज नमस्कार आप देखने खबर गरम है और मैं हूँ आपके साथ मनीशा जा निर्दलिय विधायक बलराज कुंडू और पूर मनिश ग्रोवर के बीच तकरार जा रही है पूर मनिश ग्रोवर पर आरोप लगा रहे हैं कि एक बार फिर से कुंडू ने पूर मनिश के खिलाब मूर्शला खोलते हुए आरोपों की बोच्छार कर दी मेहम से निर्दलिय विधायक बलराज कुंडू ने एक बारफशर्च से पूर्व सहकारता मंतरी मनी श्रोवर के खिलाफ मोचा खोल दिया है कुंडू ने आरोप रगाते हुए कहा कि आहुजा बैरल के नाम से पूर्व मंतरी की अपनी कमपनी थी जिसमें पांसो से साथ सो करोड का खोटाला किया किया आउजा बैरल और एक और रोतक की कमपनी दो इसकी अपनी जो कमपनी है इसके मामे के लड़के हैं और ये पेरेंटल धंदा है मनीश गरोवर जी का ये सुरू से आप सब जानते हैं उनी के नाम पे सारा खेल हुआ है ये सारा उसी के नाम से खेल हुआ है वो पानीपत का 80,000 टन पानीपत सुगर मिल से गाइब हुआ और उसको गाइब करने का ये की रास्ता फाइपलाइन गा जो डिस्टिलरी में जाता है निर्दलिय विधायक ने कहा कि हर्याना की शुगर मिलो को 3300 करोड का खाटा हुआ लेकिन ये खाटा नहीं बलकि खोटाला है और उने कहा कि महम के शुगर मिलो में एक साल में 13 करोड का खाटा था लेकिन वो 94 करोड के खाटे पर पहुँच गया सरकारी मिलों की प्रोडेक्शन जो रिकावरी है वो 8 से 9 परसेंट की है और प्राइवेट सुगर मिल की आप रिकावरी पता करेंगे 12 से 13 परसेंट ये तो जो 3300 करोड रुपे का जो लोस है इन सुगर मिलों में ये सारा ही तो गोटला है बलराज कुंडू ने SIT के गठन पर भी सवाल उठाए कुंडू ने SIT में शामिल अधिकारियों को लेकर असंतुच दिखे और उन्होंने अधिकारियों को बदलने की मांकी पैनल में मैंने अच्छे इमानदार अधिकारियों की लिस्ट दी थी उन्होंने उसमें कलीर कट लिख्या था कि इन अधिकारियों में से एक एक अधिकारी एक रोड का एक सीवर का पबलिक हैल्थ का पिरूडी का वो लगा के उसकी उसमें कर दें लेकिन ये सारी मैनुपलेशन जो उसमें इन्वोल अधिकारी रहे हैं आनन्द बोन सर्ण है ओपी गोईल है जिसका ओपी गोईल का छटी बार एक्स्टेंशन है छटी बार एक्स्टेंशन उसकी ओके आई हुई है दरसल पिछले दिनों अर्बन लोकल बाडी में होटाले कारोप लगाते हुए कुंटू ने अनिलविज को पिछले पास साल में फ्रश्टा चार संबंदी कागज सौंपे थे साथियों नोंने पूर्व सेकारता मंत्री मनिश क्रोवर के खिलाव थी कई दस्तावेज क्रह मंत्री को सौंपे थे और जाच की मांग की थी जिसके बाद अनिलविज ने इस पूरे मामले की जाच के लिए एसाइटी के गठन के आदेश्टे दिये थे और एक महिने में रिपोर्ट मांगी थी लेकिन बलराज कुंडू एसाइटी में शामिल अधिकारियों से संतुष्ट नहीं दिखे और कई अधिकारियों के शामिल होने पर एतराज जताया हर्याना न्यूस के लिए चंडिगर से राकेश गुपता की रिपोर्ट